जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपकी अपनी Current Affairs की क्लास पर। मैं हूं आप सभी का raja gupta और यहां पर हम Current Affairs का एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करेंगे। दोस्तों, filmfare award दो हज़ार चौबीस की घोषणा हो गई है, तो यहां पर मैं आपको सारे विनर्स के नेम बता रहा हूं। भारत के सभी एग्जाम्स के लिए ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, तो आपका एक से दो नंबर तो यहाँ पे पक्का है। जो भी मैं आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट बताऊं उसे नोट कीजिएगा, बाकी आपको पीडीएफ हमारे स्टडी कर एप्लीकेशन पर मिल जाएगी, तो आप वहां से पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिएगा। आइए देखते हैं आज का सबसे पहला क्वेश्चन बिना समय गवाए। तो पहला क्वेश्चन ये रहा, filmfare awards में पहली बार जो filmfare awards है ये पहली बार कब प्रदान किए गए? ये पहला क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। तो जो filmfare awards है सबसे पहली बार दोस्तों आप याद रखेंगे उन्नीस सौ चौवन नाइनटीन फिफ्टी फोर में ये अवार्ड्स प्रदान किए गए हैं। देखिए filmfare awards किस क्षेत्र में दिया जाता है, किन्हें दिया जाता है, तो जो हिंदी फिल्म इंडस्ट्री के कलाकार होते हैं उन्हें यहाँ पे सम्मानित किया जाता है, उन्हें फिल्मफेयर पुरस्कार दिया जाता है। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, दो हज़ार चौबीस में आयोजित filmfare awards में कौन सा संस्करण था? Which edition of the Filmfare Awards held in two thousand twenty four? तो आप याद रखिएगा इस बार कौन सा संस्करण हुआ है, तो सिक्सटी नाइन्थ एडिशन हुआ है। सिक्सटी नाइन्थ एडिशन हुआ, पिछले वर्ष सिक्सटी एट्थ एडिशन था और इस बार सिक्सटी नाइन्थ एडिशन के filmfare awards की घोषणा की गई है। देखिए अब आपसे यह भी पूछा जा सकता है कि कहां पर हुआ है, तो गिफ्ट सिटी है जो कि गांधीनगर gujarat में इसका आयोजन किया गया है। कहां पर? गांधीनगर gujarat में इसका आयोजन हुआ है। ये बात आप याद रखिएगा, ये भी आपसे पूछा जा सकता है कहां पर इसका आयोजन किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, filmfare award दो हज़ार चौबीस में सबसे ज्यादा नॉमिनेशन किस फिल्म को मिले हैं? Which film received the most nomination at the Filmfare Awards two thousand twenty-four? तो दोस्तों इसमें जो सबसे ज्यादा नॉमिनेशन मिले हैं वो है रॉकी और रानी की प्रेम कहानी को यहाँ पर सबसे ज्यादा नॉमिनेशन मिले हैं। देखिए रॉकी और रानी की जो प्रेम कहानी है इसमें बीस नामांकन इसे प्राप्त हुए थे, बीस नॉमिनेशन से प्राप्त हुए थे। अगर आपसे पूछा जाए कि सबसे ज्यादा जो पुरस्कार है किस फिल्म को मिले हैं, तो एनिमल को यहाँ पे सिक्स छह पुरस्कार दिए गए हैं और जो ट्वेल्थ फेल मूवी है उसे पांच पुरस्कार मिले हैं और सबसे बेस्ट फिल्म जो बनी है वो ट्वेल्थ फेल को घोषित किया गया है। अभी क्वेश्चन आने वाला है, मैं आपको बताऊंगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, filmfare award दो हज़ार चौबीस में सबसे बेस्ट अभिनेता का अवार्ड किसे दिया गया है? Who has received the best actor award at the Filmfare Award two thousand twenty four? तो देखिए जो बेस्ट एक्टर घोषित हुए हैं ranbir kapoor, फिल्म एनिमल के लिए इन्हें बेस्ट एक्टर का अवार्ड दिया गया है। किस फिल्म के लिए? फिल्म एनिमल के लिए इन्हें बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला है, ठीक है। और इस फिल्म के डायरेक्टर अगर आपसे पूछा जाए कि एनिमल फिल्म के डायरेक्टर कौन थे, तो इनका नाम है संदीप रेड्डी वांगा। क्या नाम है? संदीप रेड्डी वांगा इनका नाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, filmfare award दो हज़ार चौबीस में सबसे बेस्ट अभिनेत्री का अवार्ड किसे मिला है? Who has won the best actress at at the Filmfare Award two thousand twenty four? तो बेस्ट एक्ट्रेस बनी है alia bhatt.
alia bhatt आपको पता है रणबीर ranbir kapoor की वाइफ है और alia bhatt को यहाँ पे बेस्ट एक्ट्रेस को मिला। इन दोनों कपल को बेस्ट एक्टर और बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड दिया गया है। देखिए इनकी फिल्म का क्या नाम है, तो रॉकी और रानी की जो प्रेम कहानी है इनकी फिल्म का नाम है और इस फिल्म के लिए सबसे बेस्ट अभिनेत्री का अवार्ड यहाँ पर एक्ट्रेस को मिला है alia bhatt को। दोस्तों आप यहाँ पे स्टडी कर एप्लीकेशन देख रहे हैं, ये एप्लीकेशन आपको गूगल प्ले स्टोर पर मिल जाएगा, आप इसे डाउनलोड करिएगा। आप इस क्लास की पी डी एफ अगर डाउनलोड करना चाहते हैं तो आपको स्टडी कर एप्लीकेशन गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करना है, या फिर इसका जो लिंक है आपको कमेंट बॉक्स पर पिन किया गया है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, आप वहां से भी यहाँ पे एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे आप एप्लीकेशन को डाउनलोड करेंगे तो आप ई बुक्स में जाएंगे और ई बुक्स में जब आप जाएंगे तो यहाँ पे टॉपिक वाइज लिखा हुआ है, यहाँ पे आप क्लिक करेंगे और यहाँ पे जब आप क्लिक करेंगे तो आपको सारे क्लास की टॉपिक वाइज पी डी एफ मिल जाएगी। Raja Gupta current affairs हमारे टेलीग्राम चैनल का नेम है, आप इस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करिएगा, Raja Gupta current affairs Telegram channel. और चैनल पर पहली बार आ रहे हैं, don't forget to subscribe, like, share and comment. आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। filmfare award दो हज़ार चौबीस में सबसे बेस्ट सहायक अभिनेता यानी बेस्ट सपोर्टिंग एक्टर किसे मिला है? तो बेस्ट सपोर्टिंग एक्टर बने हैं विकी कौशल। तो फिल्म डंकी के लिए, आपने डंकी मूवी देखी है अभी जो आई है, शाहरुख खान उसमें लीड रोल कर रहे हैं, तो फिल्म डंकी के लिए इन्हें बेस्ट सपोर्टिंग एक्टर का अवार्ड मिला है, यह है विकी कौशल। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। filmfare award दो हज़ार चौबीस में सबसे बेस्ट सहायक अभिनेत्री का अवार्ड किसे दिया गया है? तो सबसे बेस्ट जो सपोर्टिंग एक्ट्रेस बनी है, तो आप इसका आंसर कमेंट बॉक्स पे दें। तो शबाना आजमी, शबाना आजमी इसका राइट आंसर है, जिन्हें रॉकी एंड रानी की प्रेम कहानी के लिए बेस्ट एक्ट्रेस सपोर्टिंग एक्ट्रेस का अवार्ड दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। filmfare award दो हज़ार चौबीस में क्रिटिक्स सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का अवार्ड किसे मिला है? तो क्रिटिक्स सबसे बेस्ट अभिनेता का अवार्ड दिया गया है विक्रांत मैसी। इनकी फिल्म आपको पता है ट्वेल्थ फेल में इन्होंने लीड रोल प्ले किया और इन्हें क्रिटिक्स सबसे बेस्ट अभिनेता का अवार्ड दिया गया है। तो देखिए यहाँ पर आप ट्वेल्थ फेल जो मूवी के डायरेक्टर हैं विनोद जी, यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, और ये दृष्टि आई ए एस के डायरेक्टर हैं और ये एक्टर हैं विक्रांत मैसी। अच्छा, आपसे एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि जो लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड है वो किसे मिला है? तो इस बार का जो लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड है डेविड धवन को मिला है। किसे मिला है? डेविड धवन, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, जो filmfare award है इसमें क्रिटिक्स सबसे बेस्ट अभिनेत्री का अवार्ड किसे दिया गया है? तो यहाँ पे सबसे बेस्ट अभिनेत्री चुनी गई है रानी मुखर्जी और शेफाली शाह, यानी बोथ ए एंड बी इसका राइट आंसर होगा। और इनकी जो यहाँ पर बात करें रानी मुखर्जी की, तो इनकी फिल्म का नाम है Missus Chatterjee versus Norway versus, और शेफाली शाह की जो मूवी है थ्री ऑफ अस, ये दोनों आप याद रखिएगा, इनकी फिल्म के लिए यहाँ पर क्या मिला है, क्रिटिक्स सबसे बेस्ट अभिनेत्री का अवार्ड दिया गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। filmfare award दो हज़ार चौबीस में बेस्ट फिल्म का अवार्ड, मेरी पर्सनल फेवरेट फिल्म थी और मैंने इस फिल्म को देखा, पूरे इंडिया ने इस फिल्म को देखा। बहुत ही कम बजट में फिल्म बनी हुई थी और बहुत ही इंस्पिरेशनल मूवी है। अगर आपने अभी तक इस फिल्म को नहीं देखा तो मैं रिकमेंड करूंगा कि आप इस फिल्म को देखें, तो आपकी जो जर्नी है, जो स्टूडेंट लाइफ की संघर्ष है, वो सब कुछ इसमें बताया गया है। तो देखिए ये है ट्वेल्थ फेल। ट्वेल्थ फेल जो है बेस्ट फिल्म का अवार्ड इसे मिला है। विनोद चोपड़ा, विधु विनोद चोपड़ा बेस्ट डायरेक्टर हैं। और ये जो आप I P S देख पा रहे हैं मनोज कुमार शर्मा, इनकी रियल स्टोरी के बारे में ट्वेल्थ फिल्म में बताया गया है, किस प्रकार से इन्होंने संघर्ष करते हुए यहाँ पर I P S के पद तक पहुंचे। इस फिल्म में I P S Manoj Kumar की कहानी के बारे में बताया गया है। क्लियर है? चलिए, filmfare award दो हज़ार चौबीस में बेस्ट डेब्यू अभिनेत्री का अवार्ड किसे मिला है? डेब्यू मतलब होता है कि जब कोई लॉन्च होता है और जब वो लॉन्च होता है तो पहली बार बहुत अच्छा परफॉर्म करता है, तो उसे हम डेब्यू बोलते हैं। तो बेस्ट डेब्यू अभिनेत्री का अवार्ड किसे मिला है? तो यह आलिजह अग्निहोत्री। क्या नाम है? आलिजह अग्निहोत्री इनका नाम है। filmfare award दो हज़ार चौबीस में बेस्ट डेब्यू अभिनेता का अवार्ड किसे मिला है? तो बेस्ट डेब्यू अभिनेता जो बने हैं वो है आदित्य रावल। कौन बने हैं? आदित्य रावल बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेस्ट डेब्यू डायरेक्टर का अवार्ड किसे मिला? देखिए विधु विनोद चोपड़ा तो आपको मैंने बताया बेस्ट डायरेक्टर है, लेकिन अगर आपसे पूछा जाए कि बेस्ट डेब्यू डायरेक्टर यानी उन्होंने पहली बार डायरेक्शन किया और उसके लिए उन्हें सम्मानित किया गया है, तो यह है तरुण दुदेजा। क्या नाम है इनका? तरुण दुदेजा। तो इन्हें यहां पर फिल्म धक धक के लिए बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। filmfare award दो हज़ार चौबीस में क्रिटिक्स बेस्ट फिल्म का अवार्ड किसे मिला है? आपने critics best actress, best actor के बारे में जाना, अब यहाँ पर क्रिटिक्स बेस्ट फिल्म का अवार्ड किसे दिया गया है? तो इसका नाम है जोरम। क्या नाम है इस फिल्म का? इस फिल्म का नाम है जोरम। जोरम में आपको यहाँ पर एक्टर मनोज बाजपेयी देखने को मिल रहे हैं, ये एक्टर हैं, और तनिष्ठा चटर्जी एक्ट्रेस हैं, डायरेक्टर हैं देवाशीष मखीजा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। filmfare award दो हज़ार चौबीस में बेस्ट सिनेमेटोग्राफी का अवार्ड किसे दिया गया? सिनेमेटोग्राफी का मतलब होता है कि आपके सिनेमैटिक एक्सपीरियंस को, आपके विजुअल एक्सपीरियंस को जो सबसे बेस्ट करते हैं उन्हें सिनेमेटोग्राफर बोलते हैं, और इस प्रकार की जो कला होती है इसे सिनेमेटोग्राफी बोलते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर किसे दिया गया है? अविनाश अरुण धावरे को यहाँ पर बेस्ट सिनेमेटोग्राफी का अवार्ड दिया गया है। और यहाँ पर जो फिल्म का नाम है वो है थ्री ऑफ अस। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है filmfare award दो हज़ार चौबीस में बेस्ट प्रोडक्शन डिजाइन का अवार्ड किसे मिला है? तो बेस्ट प्रोडक्शन डिजाइन अवार्ड आपसे पूछा जा रहा है, तो यहाँ पे बेस्ट प्रोडक्शन डिजाइन का अवार्ड मिला है शुभ्रत चक्रवर्ती और अमित राय। इसका राइट आंसर हो जाएगा ए एंड बी बोथ, दोनों को यहाँ पर बेस्ट प्रोडक्शन डिजाइन का अवार्ड दिया गया है। और देखिए यहाँ पर फिल्म सैम बहादुर के लिए आपने देखा होगा सैम बहादुर मूवी को, तो जो जिसमें कि विक्की कौशल ने एक रियलिस्टिक एक्सपीरियंस दिया है, फिल्म में जान डाली है, और उसमें आपने देखा कॉस्ट्यूम डिजाइन भी आपने देखी होगी।
एकदम ऐसा लग रहा था कि वो सैम बहादुर जैसे दिख रहे थे, पूरा ओरिजिनल दिख रहे थे। तो बेस्ट प्रोडक्शन डिजाइन और कॉस्ट्यूम डिजाइन दोनों में इन्हें पुरस्कार दिया गया। अगला क्वेश्चन देखते हैं, filmfare award दो हज़ार चौबीस में सबसे बेस्ट म्यूजिक एल्बम का अवार्ड किसे मिला है? तो म्यूजिक आपने देखा होगा कि अभी तक इन इस मूवी के गाने बज रहे हैं और ये फिल्म एनिमल है और इसमें है शंकर एहसान लॉय, जतिन ललित, विजया भास्कर, इन सब ने यहाँ पे बेस्ट म्यूजिक एल्बम बनाया है फिल्म एनिमल के लिए। इन सभी म्यूजिक डायरेक्टरों को अवार्ड मिला है। इसमें प्रीतम भी है, मनन भरद्वाज है, विशाल मिश्रा है, ये सब इसमें शामिल है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, filmfare award दो हज़ार चौबीस में बेस्ट गीतकार का अवार्ड किसे मिला है? बेस्ट यहाँ पर जो गीतकार हैं कौन बने हैं? तो इनका नाम है अमिताभ भट्टाचार्य। क्या नाम है इनका? अमिताभ भट्टाचार्य जो हैं ये बने हैं सबसे बेस्ट गीतकार। और यहाँ पर जो फिल्म का नाम है ये है जरा हटके जरा बचके तेरे वास्ते नाम का गाना है, उनमें इन्होंने गीत जो है यहाँ पर दिए हैं। नेक्स्ट है filmfare award दो हज़ार चौबीस में सबसे बेस्ट प्लेबैक सिंगर का अवार्ड किसे मिला? तो सबसे बेस्ट प्लेबैक सिंगर का अवार्ड मिला है भूपिंदर बब्बल को। किसे मिला है? भूपिंदर बब्बल को यहाँ पर बेस्ट प्लेबैक सिंगर का अवार्ड दिया गया है। और एनिमल मूवी का गाना है, आपने अर्जन वैली सुना होगा, अर्जन वैली, तो अर्जन वैली के लिए सबसे बेस्ट प्लेबैक सिंगर का अवार्ड भूपिंदर बब्बल, आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, ये है भूपिंदर बब्बल जी जिन्हें ये अवार्ड दिया गया। आज का आखिरी क्वेश्चन है दोस्तों, filmfare award दो हज़ार चौबीस में सबसे best playback singer female category में किसे अवार्ड दिया गया है? तो इनका नाम है शिल्पा राव। क्या नाम है इनका? शिल्पा राव नाम है, जिन्हें बेस्ट प्लेबैक सिंगर फीमेल का अवार्ड दिया गया है। और यहाँ पे फिल्म पठान के लिए इन्हें दिया गया है और इनका गाना जो है वो है बेशरम रंग। शिल्पा राव ने पठान फिल्म में प्लेबैक सिंगर की सिंगिंग की थी, फीमेल का अवार्ड मिला फीमेल कैटेगरी में। दोस्तों ये बीस महत्वपूर्ण प्रश्न आपके filmfare award दो हज़ार चौबीस से रिलेटेड थे, जिसे हमने केवल टेन मिनट्स में कवर किया। यहां से जितने क्वेश्चन बन सकते थे मैंने आपको कंप्लीट बता दिया है, आपको भूलेगा भी नहीं। अब दोस्तों एक क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट बॉक्स पे देना है। तो आज का सवाल है आप लोगों के लिए, filmfare award दो हज़ार चौबीस में बेस्ट फिल्म का अवार्ड किसे मिला? आपको इसका आंसर कमेंट बॉक्स पे देना है। आप यहाँ पर एक इमेज देख रहे हैं तो आपको बताना है कि ये डायरेक्टर साहब कौन है, कौन सी मूवी का डायरेक्शन इन्होंने किया है, ये एक्टर कौन है, इन्हें कौन सा अवार्ड मिला है। जो भी मैंने आपको बताया है तो कमेंट बॉक्स पर इसका आंसर दीजिएगा। दोस्तों ईयरली बुक हमने लॉन्च की है, यानी एक साल का Current Affairs हमने लॉन्च किया है, जो कि हिंदी माध्यम में भी है और इंग्लिश माध्यम में भी है। इसमें पाँच सौ महत्वपूर्ण एम सी क्यू भी हैं। पूरे साल का Current Affairs हमने डिटेल में कवर किया, लगभग तीन सौ बीस पेज की ई बुक है और जनवरी महीने का Monthly Current Affairs का लॉन्च हो जाएगा। आप उसे भी डाउनलोड करिएगा जो आपको हमारे स्टडी कर एप्लीकेशन पर मिलेगा। स्टडी कर एप्लीकेशन आपको गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करना है और डाउनलोड करने के बाद जब आप ई बुक सेक्शन में जाएंगे तो आपको यहाँ पर हिंदी माध्यम में Monthly Current Affairs, इंग्लिश माध्यम में Lucent G K King series P D F, topic wise current affairs P D F, marathon class P D F, ये सारी पीडीएफ आपको एक ही जगह मिल जाएगी। और Raja Gupta current affairs Telegram channel है, इंपॉर्टेंट अपडेट्स नोटिफिकेशन के लिए आप इसे ज्वाइन कर लीजिएगा। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए और अपनी पढ़ाई को लगातार जारी रखिए। सपना पूरा करना है चाहे जो भी हो जाए, और इसी ध्येय वाक्य को अपने दिमाग में बिठा करके रखना है। चलिए चलते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।